जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों ECR और ECNR क्या होता है? ECR immigration check required और ECNR immigration check not required. ठीक है, तो इसका पूरा मतलब क्या होता है और ये ECR पे आप कौन-कौन सी कंट्रीज़ घूम सकते हो दुनिया में और ECNR पे कौन-कौन सी कंट्री घूम सकते हो आप, तो आपको बताते हैं पूरा प्रोसेस इसमें और आप ECR से ECNR कैसे कर सकते हो ये भी आपको बताते हैं इसमें। और ECR पे आप कौन सी कंट्री में काम कर सकते हो या ECNR पे आप कौन-कौन सी कंट्री में काम कर सकते हो, आपको ये भी बताते हैं। और आपको बताते हैं और आखिर कौन से देश हैं जो E C R, E C R passport वालों को जॉब नहीं देते और कौन सी कंट्रीज़ होती हैं जिसमें ECR passport वालों को जॉब आराम से मिल जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। और ये 18 कंट्रीज़ हैं जिसमें आप बिंदास जॉब कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती किसी प्रकार की, बस इसमें Poe office की परमिशन लेनी पड़ती है। देखिए Poe office माने होता है प्रोटेक्शन ऑफ इमिग्रेंट्स, इसकी परमिशन लेनी पड़ती है, उसके बाद में आप इन 18 कंट्रीज़ में काम कर सकते हो। तो आपको बताते हैं कौन सी 18 कंट्रीज़ हैं जिसमें आप काम कर सकते हो और उसमें बिना दिक्कत के, बिना झंझट के आप भी पैसा कमा सकते हो। होती है उसमें कितना खर्चा बढ़ जाता है आपका ECR passport में और ECNR में आपका कितना खर्चा कम हो जाता है, आपको ये भी बताएंगे वीडियो में। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक, जरूर वीडियो को जरूर देखिए ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन आपको ढंग से मिल सके। स्वागत है आपका Gulf Knowledge Vlog में, मैं हूं देशराज। चलिए फटाफट से वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं कि ECR और ECNR क्या होता है। देखिए ECR होता है इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड, जिसमें इमिग्रेशन की रिक्वायर्ड पड़ती है अगर आप इन देशों में काम करने आते हो, किन देशों में काम करने के लिए इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो आपको बताते हैं और किन देशों में काम करने के लिए आपको कोई दिक्कत की ज़रूरत नहीं पड़ती ECNR में। तो चलिए आपको नाम गिनाते हैं सबसे पहले, उसके बाद में आपको आगे बताएंगे कि इसमें आखिर इसका प्रोसेस क्या होता है, आखिर ये जो ECR से ECNR कैसे करवा करवा सकते हैं और उसके बाद में जो ECR passport वाले हैं वो कौन से देश में है जिनको उनको काम नहीं दिया जाता है। देखिए तो बता सब, सबसे पहले देखिए यूनाइटेड अरब अमीरात यानी UAE, जिसे आप दुबई भी बोलते हैं, मगर दुबई एक उसका राज्य है, बाकी UAE बोलते हैं उसे। ठीक है, UAE, the kingdom of Saudi Arabia, Qatar, Oman, Kuwait, Bahrain, Malaysia, Libya, Jordan, Yemen, Sudan, Afghanistan, Indonesia, Syria, Lebanon, Thailand, Iraq. इतनी सारी अट्ठारह कंट्रीज़ हैं जिसमें आप वर्क कर सकते हैं ECR passport पे, मगर उस पर आप एक क्लियरेंस की ज़रूरत पड़ती है। वो क्लियरेंस है P O E clearance, P O E office का क्लियरेंस। ठीक है, Poe office क्या होता है? प्रोटेक्शन ऑफ इमिग्रेंट्स ऑफिस। ठीक है, ये होता है Poe office और इसका क्लियरेंस लेना पड़ता है, इसकी एक मोहर लगाई जाती है जिसे इमिग्रेशन बोलते हैं।
ठीक है, तो उस पर इमिग्रेशन लेने के बाद आप ये अट्ठारह कंट्रीज़ में काम कर सकते हो। अब आप बोलोगे अट्ठारह कंट्रीज़ में काम कर सकते हो, मगर आप इसमें ECR पे आप जा कहाँ कहाँ सकते हो? तो यही एक सौ पंचानवे देश हैं पूरी दुनिया में, तो आप जहाँ का वीज़ा इंडिया देती है, जैसे मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया की बात करूँगा, तो जहाँ का वीज़ा इंडिया देती है तो एक सौ पंचानवे देशों में आप कहीं भी घूम सकते हो ECR passport पे। इसमें कहीं भी घूम सकते हो आप एक सौ पंचानवे देशों में। लेकिन इसमें दिक्कत क्या होती है? दिक्कत होती है कि आप अदर इन अट्ठारह कंट्रीज़ को छोड़ के आप अदर किसी कंट्री में वर्क नहीं कर सकते हो, किसी कंट्री में आप काम नहीं कर सकते हो, घूम सकते हो, एजुकेशन के पर्पज़ से जा सकते हो, या आप किसी मान लीजिए आपको इलाज कराना हुआ आप इलाज के पर्पज़ से जा सकते हो, बाकी अदर किसी पर्पज़ से जा सकते हो, वर्क पर्पज़ से नहीं जा सकते। जो ECNR होता है तो उसमें आप एक सौ पंचानवे कंट्रीज़ में से जहाँ का जिस कंट्री का वीज़ा इंडिया देती है उस कंट्री में आप काम कर सकते हो, वर्क भी कर सकते हो, ठीक है, घूम भी सकते हो, वर्क भी कर सकते हो, एजुकेशन ले सकते हो, इलाज के पर्पज़ से जा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, उसमें आपको कोई क्लियरेंस देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ECR passport वालों को क्लियरेंस देने की ज़रूरत पड़ती है, बस इससे ये होता है। तो क्लियरेंस आखिर ये क्यों दिया जाता है आपको बता दें। देखिए, जैसे ECR passport जो होता है तो वो अनएजुकेटेड लोगों के लिए होता है। जैसे कि आप आ, इंडिया में इस वक्त जो हाईएस्ट एजुकेशन, जो मिनिमम एजुकेशन है वो टेंथ है, ठीक है। अगर आप टेंथ पास हो तो आप एजुकेटेड माने जाते हो, अगर टेंथ से नीचे हो, टेंथ से आप अगर नीचे हो तो आप एजुकेटेड नहीं माने जाते हो, ठीक है। तो अगर आपके पास टेंथ की मार्कशीट है तो उससे आप अपना पासपोर्ट जो है ECNR करवा सकते हो, या उससे हाईएस्ट एजुकेशन की कोई सर्टिफिकेट है तो आप उससे करवा सकते हो, ठीक है। तो वो होता है ECNR हो जाता है। जो टेंथ से नीचे की मार्कशीट रहेगी आपके पास, आप पढ़े भी हो, नाइन्थ पढ़े हो आप, नाइन्थ के बाद छोड़ दी तो आपका ECNR नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये होता है ECNR और ECR और ECNR में फ़र्क। तो ECR वालों के लिए जो इमिग्रेशन दिया जाता है ये प्रोटेक्शन के लिए दिया जाता है कि जो जैसे अनपढ़ में आते हैं तो अनपढ़ लोग जैसे बाहर बाहर विदेश में काम कर रहे हैं तो उनका एक तो उनका एक प्रोटेक्शन होता है इमिग्रेशन, ठीक है। तो इस ये जो इमिग्रेशन इसके लिए क्या आता है कि यहाँ पे रह के जो जो आपकी एम्बेसी रहेगी, इंडिया की एम्बेसी हो, पाकिस्तान की, बांग्लादेश की, नेपाल, कहीं भी जो एम्बेसी रहेगी जो इमिग्रेशन करवाती है तो आपके ऊपर नज़र रखती है, सेफ्टी रखी जाती है आपकी, सॉरी सिक्योरिटी रखी जाती है कि आपके ऊपर नज़र रखती है कि हाँ बंदा हमारा काम कर रहा है, इसको कोई किसी प्रकार की तकलीफ़ नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपनी एम्बेसी में, अपनी इंडियन एम्बेसी में कोई भी आप एप्लीकेशन करते हो कि मुझे इस इस चीज़ की तकलीफ़ हो रही है, मुझे इस काम में तकलीफ़ हो रही है, तो आपके लिए सोल्यूशन दिया जाता है वहाँ से। ये होता है इमिग्रेशन का फ़ायदा। और अगर आपको यहाँ पर रहते हुए मान लीजिए दो साल तीन साल के सफ़र किसी प्रकार का कोई हादसा हो जाता है अगर आपके सफ़र में यहाँ पे, तो आपका जो एम्बेसी होती है तो आपके एम्बेसी में आपके परिवार वालों को थोड़ी मदद मदद की की जाती है इमिग्रेशन में, ठीक है। तो आप लोग सोच रहे होंगे जब ECR में इतनी फैसिलिटी है तो हम ECNR क्यों करवाए, ECR क्यों करवा ले। तो देखिए ECR में एक प्रॉब्लम भी रहती है। प्रॉब्लम ये रहती है कि ECR passport वालों को जो कंपनी होती है या जो प्राइवेट सेक्टर में तो खैर फ़िलहाल ले लिया जाता है, जो कंपनीज़ होती है वो बहुत कम ही वर्क देती हैं, क्योंकि वो जल्दी एक्सेप्ट नहीं करती, क्योंकि उन्हें उनके, उन्हें बहुत झंझट करना पड़ता है। इसके वजह से उनके काम में थोड़ी दिक्कत आती है, इसलिए वो ECR passport वालों को जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते। ठीक है, तो E C N R E C N R वालों को देखिए तो वो तो एजुकेटेड लोग हैं, उनके कोई दिक्कत नहीं हो, तो हर कंपनी चाहती है कि हमारे पास एजुकेटेड लोग एजुकेटेड लोग हों। ठीक है, तो ये सब बातें हैं। अब आपको बताते हैं कि ECR से ECNR कैसे करवा सकते हैं। देखिए इसमें दो रास्ते हैं। अब अगर आप इंडिया में रहते हो, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल कहीं भी रहते हो, तो वहाँ पे आपका अगर ECR passport है, आपने पहले मार्कशीट नहीं लगाई है, किसी सर्टिफिकेट नहीं लगाया एजुकेशन का, और बाद में अब आप लगाना चाहते हो, ठीक है, तो आप जैसे आप सोचना चाहते, सोच रहे हो कि मेरा ECR से ECNR करवा लूँ, तो आप उसमें से आपके पास दो रास्ते हैं, आपका जो आईडी प्रूफ उसमें लगा हुआ है ओरिजिनल वो होना चाहिए, और आपका जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। और दूसरी बात, दूसरा रास्ता कौन सा, दूसरा रास्ता है कि अगर आप विदेश में काम कर रहे हो, आपको तीन साल हो गए आप काम करते हुए, ठीक है, तो तीन साल हो गया आपको काम करते हुए, तो आप ECR से ECNR करवा सकते हो। यानी आप, आप सोचोगे कि तीन साल लगातार काम करना पड़ेगा क्या इसके लिए, तो जी नहीं, बिल्कुल नहीं, तीन साल बिल्कुल नहीं काम करना पड़ेगा। आप तीन महीने करके, छः महीने करके, एक साल करके, जैसे भी आप रुके हो, तीन साल आपका पूरा हो चुका है आपका, जिसे आप रुके होंगे तो आपका वीज़ा होगा। अगर आप दो सफ़र किए तीन साल, तीन साल में आप दो सफ़र किए या तीन साल में एक ही सफ़र किए, तो आपका वीज़ा होगा, तो आपको उससे प्रूफ होता है कि आप ये बंदा इतने दिन विदेश में रह चुका है, ठीक है, आपका एग्जिट और एंट्री सब उस पर लिखा ही होता है पासपोर्ट पे। तो जब आप तीन साल पूरे होते हैं तो आप विदेश में कहीं भी रह रहे हो, जैसे मान लीजिए मैं सऊदी अरब में हूँ, तो अब मैं सऊदी अरब में हूँ तो मुझे ECNR का पासपोर्ट करवाना हो तो मैं सीधे एम्बेसी जाऊँगा, रॉयल अपनी इंडियन एम्बेसी, इंडियन एम्बेसी में जाके एक फॉर्म अप्लाई करूँगा कि मुझे ECR से ECNR करवाना है, ठीक है। तो वहाँ पे अब सब पासपोर्ट चेकिंग होएगी, पूरी देखा जाएगा, उसके बाद जो डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट करेंगे आप वहाँ पे जमा कर देंगे, जो फीस की रिक्वायरमेंट करेंगे वो जमा कर देंगे आप। उसके बाद में आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर दिया जाएगा, सबमिट हो जाएगा, फिर उसकी कोई डेट मिलेगी, उस डेट में आपका पासपोर्ट ECR से ECNR हो जाएगा। ये होता है रास्ता इधर का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। अगर और भी, और भी कोई सवाल आपका रह गया है, आपको लगता है कोई सवाल मिस हो रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट, हर कमेंट पढ़ता हूँ और आपके हर सवाल के जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Gulf Knowledge Vlog. जय हिंद।